वन एक्सरसाइज 7.2 का क्वेश्चन नंबर फोर बताऊंगा मैं इसमें। इसमें कह रहा है find the ratio in which the line segment joining the point इतना एंड इतना। मतलब ये दो पॉइंट है माइनस थ्री, देखो ए का कोऑर्डिनेट आपका है माइनस थ्री और टेन और बी का जो कोऑर्डिनेट है वो है सिक्स और माइनस एट, ठीक है। दो कोऑर्डिनेट दिया हुआ है, लाइन है ये इज डिवाइडेड बाय, कह रहा है इसको डिवाइड किया जा रहा है ये कोऑर्डिनेट से। तो यहाँ पर मैं कहीं भी एक पॉइंट ले लेता हूँ सी और इसको डिवाइड, इसका भी कोऑर्डिनेट दिया हुआ माइनस वन और सिक्स, ठीक है, माइनस वन और सिक्स इसमें दिया हुआ है। तो मतलब इसमें जो है रेशियो आपको बताने हैं और तीनों पॉइंट्स आपको देने हैं, दिया हुआ है, ठीक है। देखो ये ये लाइन के दो पॉइंट है, ए और बी का पॉइंट है और ये सी का पॉइंट है। कह रहा है ना डिवाइड बाय इतना, मतलब इससे डिवाइड किया जा रहा है, ये दोनों को रेशियो में डिवाइड किया जा रहा है। तो आपको इसमें रेशियो बताना है, तो मतलब एम वन और एम टू बताना है आपको, ठीक है। मतलब आपको जो इसमें फाइंड करना है, to find M one ratio M two, ये आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, इसमें भी आपको सेक्शन फार्मूला का ही यूज़ करना है। बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन है इसमें भी। तो इसमें भी सेक्शन फार्मूला का ही आपको यूज़ करना है। तो इसे आप क्या करो, x one y one let कर लो और इसे एक्स टू और वाई टू। मैं बार बार सब में लिखूंगा नहीं, आप इसे खुद समझ लेना जो मैं क्या इसमें लिख रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह के फॉर्मूले, इस तरह के क्वेश्चन में जब भी आपको रेशियो का आता है निकालने के लिए, तो आपको क्या करना है, इसमें एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और आपको समझना है। क्या है, इसको आपको k मान लेना और इसे वन मान लेना है। तो मतलब आप इसे लेट कर लोगे, जो ये जो रेशियो है इस लाइन को जो डिवाइड करा है ये के रेशियो वन में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। आपको बस ये लेट कर लेना, मान के चलना है। अब देखो अब क्या होगा, तो अब आपको सी लगाना हो तो सेक्शन फॉर्मूला ही है, मतलब सी कोऑर्डिनेट से ही आप चलोगे। सेक्शन फॉर्मूला लगोगे तो सी के ही कोऑर्डिनेट से चलोगे, सी और इसका कोऑर्डिनेट दिया हुआ है माइनस वन और सिक्स, ठीक है, इक्वल टू। अच्छा मैं इसमें पहले फॉर्मूला लिख देता तो सही होता। चलो ठीक है, मैं इसमें फॉर्मूला पहले लिख देता हूँ। तो यहाँ पर पहले मैं एक्स और वाई लिखता हूँ, ठीक है, एक्स और वाई लिखता हूँ। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, M one into X two plus M two X one by में M one plus M two, ठीक है, M one plus M two और comma M one Y two plus M two Y one by में M one plus M two, ये होता है। एम वन हमने लेट कर लिया है के है, और एम टू हमने मान लिया है वन है। जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए जो रेशियो निकालने के लिए, तो आप क्या करोगे, के और वन आप लेट कर लोगे, ठीक है। आप चाहे तो लिख भी सकते हो, है ना, जो इसको इसका जो ratio, let the ratio of line segment A B is K ratio one, आप इसे मान लिख भी सकते हो। यहाँ पर नहीं भी लिखोगे तो कोई बात नहीं, हमने इसे यहाँ पर लिख दिया है, डिनोट कर दिया, दिखा दिया है, ठीक है। तो अब देखो सी का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है आपको कितना, माइनस वन और सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस वन और सिक्स कोऑर्डिनेट दिया हुआ ना, यहाँ पर नहीं दिया रहता तो हम एक्स वाई लिखते हैं, यहाँ पर दिया हुआ तो मैंने लिख दिया। एम वन, एम वन का वैल्यू है आपका के, एक्स टू का वैल्यू कितना है यहाँ देखो सिक्स, तो into six plus M two, M two का वैल्यू है वन और एक्स वन का वैल्यू है आपका माइनस थ्री, ठीक है, ये है ना एक्स वन का वैल्यू, एक्स वन का वैल्यू माइनस थ्री है। और बाय में है M one plus M two यानी कि के प्लस वन, हमने एम वन को के माना है और एम टू को वन माना है, और यही दोनों वैल्यू आपको निकालना भी है इस क्वेश्चन में। तो एम वन अब फिर से आ गया एम वन, एम वन तो यानी कि k into Y two, Y two का वैल्यू है आपका माइनस एट, ठीक है, अब plus M two, M two में वन है और वाई वन, वाई वन कितना है आपका टेन है, तो टेन हो गया, और बाय में M one plus M two, तो एम वन है के प्लस वन। बस इसमें आप मिस्टेक मत करना है इसको वैल्यू पुट करने में, क्योंकि अगर आप मिस्टेक करोगे तो इसका क्वेश्चन जो है ये गलत आ जाएगा, आंसर मतलब गलत आ जाएगा। तो ये आ गया, आ, देखो मैं एक बार फिर से चेक कर लेता हूँ, के इंटू सिक्स, ठीक है, और plus one into minus three, ठीक है, बाय में K one plus K two, इसमें भी ये आ जाएगा के माइनस एट और वन और वन इंटू टेन बाय में के प्लस वन। चलो ठीक है, अब इसको सॉल्व कर देता हूं मैं। देखो यहाँ पर लिखो सी माइनस वन और सिक्स इक्वल टू ये आ जाएगा सिक्स के और ये आ जाएगा माइनस थ्री बाय में के प्लस वन, ठीक है, ये आ जाएगा आपका माइनस एट के, माइनस एट को के से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस एट के और ये प्लस टेन और बाय में के प्लस वन, ठीक है। आपके पास दो कोऑर्डिनेट ये आ गई, इसको आगे हम सॉल्व अभी नहीं कर सकते हैं, ये दो कोऑर्डिनेट आ गया है, ठीक है। तो इसमें आपको के का वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो अभी देखो आप क्या करो, इसका जो पहला है, ये जो पहला पॉइंट है, ये देखो कॉमा लिखा हुआ है ना, और यहाँ भी बीच में इक्वल होता है, तो ये जो पहला होता है ये इसके इक्वल हो जाएगा और ये जो दूसरा है ये दूसरे वाले के इक्वल हो जाएगा। तो आप चाहे तो फर्स्ट को लेकर के चलो या फिर सेकंड को लेकर के चलो, आंसर आपका इक्वल ही आएगा। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, पहले दोनों को ही लिख देता हूँ मैं इक्वल। नौ यहाँ पर लिखो सिक्स के माइनस थ्री बाय में के प्लस वन इक्वल टू, इसके इक्वल में क्या आ जाएगा माइनस वन। ये आपको पता होगा दोनों इक्वल है, तो और यहाँ भी कोमा है यहाँ भी कोमा, तो इसके इक्वल ये फर्स्ट वाला, इसके इक्वल ये सेकंड वाला, तो यहाँ पर आ जाएगा minus eight k plus ten by में के प्लस वन इक्वल टू ये सिक्स हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करना है आपको, अभी देखो इन दोनों से किसी एक को ही लेके चलना है आपको। जैसे मान लो मैंने यहाँ पर बीच में क्या करा, एक लाइन दे देता हूँ मैं, मैं दोनों से करके आपको बताता हूँ, दोनों से इक्वल आंसर ही आएगा। तो इसके नीचे वन कर लो, इसे क्रॉस मल्टीप्लाई मल्टीप्लीकेशन कर दो, तो ये इसे वन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये सेम ही रहेगा, six k minus three equal to, इसे वन से करोगे माइनस वन से करोगे तो ये आ जाएगा के प्लस वन। मैं अभी अगले स्टेप में कर देता हूँ, देखो six k minus three equal to minus k हो जाएगा, माइनस वन को कैसे करोगे तो माइनस के और माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। माइनस वन को प्लस वन से करोगे तो माइनस वन। अब आप क्या करो, सिक्स के इस के को इधर शिफ्ट कर लो तो प्लस के हो जाएगा, इधर शिफ्ट करोगे, और इक्वल टू माइनस वन इधर ही है और इसे इधर शिफ्ट कर लो तो प्लस थ्री हो गया, ठीक है। तो यहाँ से आ गया आपका सेवन के इक्वल टू, ये देखो प्लस वाला बड़ा है तो ये क्या आंसर आएगा आपका, ये आ जाएगा आपका टू आएगा, तो ये टू आ गया। तो मतलब इसका जो के का जो वैल्यू आएगा यहाँ से जो के का वैल्यू आ गया वो क्या आ गया, टू बाय सेवन, ठीक है, टू बाय सेवन आ गया। और इस केस में भी, इस केस में भी आप इसके नीचे वन कर दो, इसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो ये minus eight k plus ten equal to छः से इसमें करोगे तो सिक्स के प्लस सिक्स होगा। इसमें भी क्या करो, ये माइनस एट के और सिक्स के को इधर शिफ्ट कर लो तो minus six k equal to six minus ten हो जाएगा, होगा। यहाँ से माइनस एट के या माइनस सिक्स के दोनों को ऐड, ऐड हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस होता है, साइन माइनस का होगा, तो ये आ जाए, ये कितना आ जाएगा, ये फोर्टीन आ जाएगा, माइनस फोर्टीन के इक्वल टू माइनस इस यहाँ पर कितना आ जाएगा, सिक्स में से टेन गया तो माइनस फोर आ गया, तो यहाँ से ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया, के इक्वल कितना आ गया फोर बाय फोर्टीन, ठीक है। तो ये टू टू जा फोर और टू सेवन जा फोर्टीन, तो यहाँ से भी के का जो वैल्यू है आपका टू बाय सेवन ही है। तो आप जो आपको समझ में आया जिसे भी आप लेके चलो तो आप चलो, इसमें से किसी एक को ही लेके चलना है। अभी देखो, अभी तो आपका के का वैल्यू आया है टू बाय सेवन और रेशियो आपको क्या बताना है, देखो के रेशियो वन का मतलब क्या हो गया, जो k by one, k by k by one, k ratio one का मतलब ये हो ना के रेशियो वन, तो के बाय वन, तो आपको अभी यही निकालना है, रेशियो ही निकालना है। तो अभी देखो तो इस ये के रेशियो वन आपको ये दोनों एम वन एम टू निकालना है, तो इसका मतलब है ना के रेशियो वन। तो आप देखो यहाँ पर के रेशियो वन का मतलब के बाय वन होता है, तो ये आ गया टू बाय सेवन, अब बाय में वन, तो इसे भी अगर आप सॉल्व करोगे तब भी ये टू बाय सेवन ही आएगा। तो मतलब आपका आंसर क्या आ गया, two ratio seven, two ratio seven, ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा, बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन था। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।